So hi everyone, welcome to Induction Physics by Imran Khan. तो इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं about common conversion factor used in physics for numerical solution. जैसे कि हम जानते हैं कि जब हम किसी Numerical को सॉल्व करते हैं तो वहाँ पर गिवन क्वांटिटीज़ की कुछ ऐसी भी वैल्यूज़ होती हैं जिन्हें हमें कन्वर्ट करना पड़ता है in terms of SI unit के फॉर्म में। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में यही हम सीखने वाले हैं कि वो कौन-कौन से बेसिक कन्वर्जन हैं जो हमें याद होने चाहिए ताकि जब हम Numerical को सॉल्व करें तो हम आसानी से वैल्यूज़ को कन्वर्ट कर पाएँ और अपने Numerical को सही तरीके से सॉल्व कर पाएँ। तो इसके लिए हमें सबसे पहले समझना होगा अबाउट एसआई यूनिट के बारे में। वैसे आपको एसआई यूनिट के बारे में पता है, बट थोड़ा सा फिर भी हम यहाँ पर देख लेते हैं कि according to SI unit the length should be in metre. ठीक है, ये आपको याद रखना है कि according to SI unit the length should be in metre, mass should be in KG and time should be in second. ठीक है, क्योंकि जब हम Numerical को सॉल्व करते हैं तो वहाँ पर वैल्यू जो है वो इन टर्म्स ऑफ सेंटीमीटर दी हो सकती है या इन टर्म्स ऑफ मिलीमीटर होगी, तो इन्हें हमें क्या कन्वर्ट करना होगा, in terms of metre conversion करना होगा। और जब हम मास से रिलेटेड बात करते हैं तो हो सकता है वहाँ पर value in terms of gram दिया हो या मिलीग्राम दिया हो, तो उसे हमें केजी के फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। वहीं अगर हम टाइम की बात करें तो हो सकता है हमारी जो गिवन वैल्यू है वो in terms of hours given हो या मिनट्स के फॉर्म में गिवन हो, तो उसे हमें सेकेंड में कन्वर्ट करना होगा। तो याद रखना है कि जो स्टैंडर्ड यूनिट जो हम फॉलो करते हैं that is SI unit, and according to SI unit the length should be measured in metre, mass should be measured in KG and time should be measured in second. ठीक है, तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे वो बेसिक कन्वर्जन। तो सबसे पहले हम लेंथ से रिलेटेड कन्वर्जन देखने वाले हैं, क्योंकि मैक्सिमम कन्वर्जन लेंथ से रिलेटेड ही होते हैं। तो लेंथ से रिलेटेड जो सबसे पहला कन्वर्जन आपको याद रखना है वो है how to convert centimetre into metre. किस तरीके से हम वैल्यू को सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो याद रखना है कि आप जानते हो कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, और हंड्रेड का मतलब क्या होता है, टेन रेज टू टू। हंड्रेड का मतलब क्या होता है, टेन रेज टू टू। तो जब हम छोटे वैल्यू से बड़ा वैल्यू करते हैं तो पावर माइनस टू यूज़ किया जाता है, और बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू करते हैं तो पावर प्लस टू यूज़ करते हैं। जैसे अगर मैं आपको बोलूँ कि मीटर से सेंटीमीटर में कन्वर्ट करो तो आप बोलोगे कि एक metre is equal to hundred centimetre होता है, और हंड्रेड का मतलब क्या होता है, टेन रेज टू टू। लेकिन वहीं मैं आपको बोलूँ कि सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करो तो यही वैल्यू होगी, खाली पावर क्या आ जाएगा, माइनस टू। वीडियो के एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरीके से हम डिजिट को शिफ्ट करते हैं। जैसे अगर कोई वैल्यू दिया हो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन तो उसे हम one into ten raise to minus three लिख सकते हैं। तो इसको शिफ्टिंग कैसे किया जाता है, कब पावर पॉजिटिव लेना है, कब पावर नेगेटिव लेना है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। ठीक है, तो वापस हम अपने ट्रैक पे आते हैं। तो हम ये सीख रहे थे कि सेंटीमीटर से मीटर में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो बेसिक नॉलेज आपको याद रखना है कि one metre is equal to ten raise to two centimetre. तो जब आप कोई कन्वर्जन मीटर से सेंटीमीटर में करते हो तो टेन रेज टू टू लेना है, और जब हम सेंटीमीटर से मीटर करते हैं तो ten raise to minus two लेना है। तो यहाँ पर सेंटीमीटर से जब हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हमारी जो भी गिवन वैल्यू है उसको ten raise to minus two से मल्टीप्लाई कर देंगे। एग्जाम्पल के तौर पर मान लो मेरे पास कोई गिवन वैल्यू है और ये मुझे दिया है फाइव सेंटीमीटर और मैं चाहता हूँ कि इसे मीटर में कन्वर्ट करूँ, तो मैं लिखूँगा five into ten raise to minus two metre. तो इस तरीके से हम सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। देखो ज़्यादातर करके क्वेश्चन में यही होता है कि आपको छोटी वैल्यू से बड़ी वैल्यू की तरफ कन्वर्जन करना होता है। तो याद रखना है कि छोटी वैल्यू से बड़ी वैल्यू की तरफ जब आप कन्वर्जन करते हो तो पावर नेगेटिव होगा और बड़े से छोटे में पावर पॉजिटिव होगा, ठीक है। लाइक यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, सेंटीमीटर टू मीटर कन्वर्जन कर रहे हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें छोटी वैल्यू कौन है और बड़ी कौन है, तो आप बोलोगे सेंटीमीटर छोटा होता है, मीटर बड़ा होता है। तो सेंटीमीटर से मीटर, तो छोटे से बड़ा, मतलब कि पावर क्या यूज़ करना है, नेगेटिव। लेकिन यही अगर मीटर टू सेंटीमीटर कन्वर्ट करना पड़े तो पावर क्या लेंगे, पॉजिटिव, ठीक है। उसके बाद दूसरा हम देखते हैं, दूसरा जो कन्वर्जन है that is about centimetre square से हम वैल्यूज़ को मीटर स्क्वायर में कैसे कन्वर्ट करेंगे, और इसका सबसे सिंपल तरीका है ten raise to minus four करना है। अच्छा, अब यहाँ से आपको याद करने की भी ज़रूरत नहीं है, मैं आपको एक लॉजिक बताता हूँ। सेंटीमीटर से मीटर आप जानते हो कि ten raise to minus two होता है, तो सेंटीमीटर स्क्वायर करना है ना, सेंटीमीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर, तो स्क्वायर लगा दो। अब आप जानते हो कि ten raise to minus two का स्क्वायर यानी कि क्या बन जाएगा, ten raise to minus four हो जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर याद रखना है कि सेंटीमीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करने के लिए ten raise to minus four use करेंगे। इसके लिए भी हम यही एग्जाम्पल सेट करते हैं। मान लो मेरे पास कोई गिवन वैल्यू है that is five centimetre square और मुझे इसे कन्वर्ट करना है, तो मैं क्या लिखूंगा, five into ten raise to minus four और ये यूनिट आ जाएगा मीटर स्क्वायर, ठीक है। बिकॉज एरिया किस में होता है, एरिया मीटर स्क्वायर के फॉर्म में होता है, ठीक है। लेंथ यानी कि डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट ये किस फॉर्म में होता है, मीटर फॉर्म में होता है। इसके बाद जो हमारा थर्ड कन्वर्जन आ जाता है दैट इज रिलेटेड टू कि how to convert centimetre cube into metre cube. Centimetre cube से मीटर क्यूब में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो सेंटीमीटर क्यूब से मीटर क्यूब में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना है, यूज़ करना है power ten raise to minus six. अब इसके लिए भी देखो बहुत सिंपल है, ten raise to minus two होता है जब आप सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करते हो, लेकिन यहाँ पर आपने क्यों क्या लगा रखा है, क्यूब, तो क्यूब लगा देंगे। अब ten raise to minus two into three क्या होता है, ten raise to minus six होता है, तो यहाँ पर हमने ten raise to minus six लिख लिया, ठीक है।
तो इसका भी हम एक एग्जाम्पल समझ लेते हैं। मान लो कि मेरे पास गिवन वैल्यू है फाइव सेंटीमीटर क्यूब और मुझे इसे कन्वर्ट करना है in terms of metre cube, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा five into ten raise to minus six metre cube, ठीक है। तो इस तरीके से ये बेसिक कन्वर्जन आपको यहाँ पर याद रखना है। तो सबसे पहले हमने क्या सीखा कि how to convert centimetre to metre. तो in order to convert centimetre into metre you have to multiply the given value with ten raise to minus two, ठीक है। Then in order to convert centimeter square to meter square you have to multiply the given value with ten raised to minus four, right? Then in order to convert centimeter cube into meter cube you have to multiply the given value into ten raised to minus six, ठीक है। तो आपको ये बेसिक कन्वर्जन याद रहेंगे। अब हम कुछ और कन्वर्जन की तरफ बढ़ते हैं, that is how to convert millimetre into metre. तो हमारा फोर्थ नंबर का कन्वर्जन आता है how to convert millimetre into metre, ठीक है। तो याद रखना है कि मिलीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमारी जो भी गिवन वैल्यू है उसको ten raise to minus three से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। क्योंकि एक मीटर में थाउजेंड मिलीमीटर होते हैं और थाउजेंड का मतलब क्या होता है, टेन रेज टू थ्री होता है, राइट। और जब हम छोटे से बड़ा वैल्यू कन्वर्ट करते हैं तो पावर क्या यूज़ करते हैं, माइनस थ्री, ओके। इसका एक एग्जाम्पल सेट करते हैं। मान लो मेरे पास कोई गिवन वैल्यू है और उसकी वैल्यू है टू मिलीमीटर। अब मिलीमीटर क्या लेंथ का ही पार्ट है, यानी कि डिस्टेंस हो सकता है, डिस्प्लेसमेंट हो सकता है। तो इसको मुझे किसके फॉर्म में लाना है, मीटर के फॉर्म में। तो अगर मुझे इसको मीटर के फॉर्म में लाना है तो मैं क्या लिखूंगा, two into ten raise to minus three metre. तो याद रखना है कि in order to convert millimetre into metre multiply the given value with ten raise to minus three. उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट कन्वर्जन आ जाता है वो ये है कि हम मिलीमीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर में कैसे कन्वर्ट करें। तो मिलीमीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर, देखो एक बात आप नोटिस करोगे कि जब हम मीटर में कन्वर्जन करते हैं तो हम डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट से रिलेटेड कोई बात करते हैं, जब हम मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करते हैं तो एरिया की बात हो रही है, और जब हम मीटर क्यूब में कन्वर्जन कर रहे हैं तो वॉल्यूम की बात हो रही है, ओके। तो मिलीमीटर से मीटर स्क्वायर में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो याद रखना है in order to convert millimetre square into metre square multiply the given value with ten raise to minus six. अब आप बोलोगे ये कैसे आ गया, तो देखो आप जानते हो कि ten raise to minus three किसके लिए हम यूज़ करते हैं, in order to convert millimetre into metre. तो अब हमें मिलीमीटर स्क्वायर है तो स्क्वायर मतलब कि यहाँ पर स्क्वायर आ जाएगा। अब ten raise to minus three into power two क्या हो जाता है, ten raise to minus six हो जाता है, ठीक है, ओके। इसके बाद देखो नेक्स्ट हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिख लेते हैं। सबसे पहले एग्जाम्पल में यहाँ पर वही हम सेट करते हैं। हमारा एग्जाम्पल हमने यहाँ पर क्या काउंट किया था, टू। अब यहाँ पर लिखता हूँ मिलीमीटर स्क्वायर, तो इसको कैसे कन्वर्ट करोगे, आप लिखोगे two into ten raise to minus six metre square, ठीक है। तो I hope कि आपको धीरे धीरे समझ में आ रहा होगा किस तरह से कन्वर्जन करते हैं।
इसके बाद जो नेक्स्ट नंबर का अपना कन्वर्जन आ जाता है वो है हमारा how to convert millimetre cube into metre cube. Millimetre cube से मीटर क्यूब में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो इसका सबसे सिंपल तरीका है multiply with ten raise to minus nine. अब इसको कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो आपको पता है कि ten raise to minus three होता है जब हम मिलीमीटर से मीटर कन्वर्जन करते हैं। तो मिलीमीटर से मीटर में कन्वर्जन करने के लिए ten raise to minus three. अब यहाँ पर वो क्या बोल रहा है कि क्यूब के फॉर्म में है, तो यहाँ पर क्यूब लगा दो। अब ten raise to minus three into three करेंगे तो क्या आ जाएगा, ten raise to minus nine आ जाएगा। बस इस तरीके से हमें यहाँ पर कन्वर्ट कर देना है। एग्जाम्पल के लिए हम इसे कुछ इस तरह से समझ सकते हैं कि मान लो मेरे पास गिवन वैल्यू है टू मिलीमीटर क्यूब और इसे मुझे कन्वर्ट करना है in terms of metre cube, तो मैं यहाँ पर इस वैल्यू को क्या लिखूंगा, two into ten raise to minus nine और ये हो जाएगा मीटर क्यूब। ठीक है, तो इस तरीके से हमें यहाँ पर मिलीमीटर से रिलेटेड कन्वर्जन्स करने हैं। तो इसमें देखो हमने सबसे पहले क्या देखा कि if you want to convert millimetre into metre, multiply the given value with ten raise to minus three. ठीक है, आपको ये वैल्यूज याद रखना है। देखो बेसिक वैल्यू आप याद रखो, ठीक है। उसके बाद मिलीमीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करने के लिए we have to multiply the given value with ten raise to minus six. Done. Then in order to convert millimetre cube into metre cube you have to multiply the given value with ten raise to minus nine. ठीक है, ओके। अब इसमें एक और कन्वर्जन है जो मैं आपको बता देता हूँ और ध्यान से देखना ये कन्वर्जन। ये special in terms of litre से मीटर क्यूब में कैसे कन्वर्ट करते हैं उसके बारे में है। तो मान लो मुझे एक कन्वर्जन करना है दैट इज़ फ्रॉम लीटर से मीटर क्यूब, लीटर से मीटर क्यूब, ठीक है। तो यानी कि देखो लीटर जो है बेसिकली वो क्या है, लीटर हमारा वॉल्यूम ही तो है ना। तो हमें लीटर से मीटर क्यूब में कन्वर्ट करने के लिए क्या यूज़ करना है, ten raise to minus three power use करना है, ठीक है। ये एक केस आप एक्स्ट्रा याद रखोगे। और इसका एग्जाम्पल हम यहाँ पर ले लेते हैं। मान लो मेरे पास कोई गिवन वैल्यू है दैट इज़ दिया है कि टेन लीटर, और इस टेन लीटर को मुझे कन्वर्ट करना है in terms of metre cube. तो मैं क्या करूँगा, लिखूँगा ten into ten raise to minus three और आंसर आ जाएगा मीटर क्यूब। तो इस तरीके से याद रखना है कि जब भी गिवन वैल्यू हमारी लीटर में गिवन हो और हमें उसे किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मीटर क्यूब में, तो we will multiply with ten raise to minus three. अच्छा, इसमें एक बात ये होती है कि इतनी सारी वैल्यू हम बाय हार्ट कैसे करेंगे, ठीक है। तो देखो बाय हार्ट करने का ना सिंपल सा एक तरीका होता है कि जब आप Numerical सॉल्व करते हो ना तो इन वैल्यूज़ को आप इंप्लीमेंट करते जाओ। जब आप इन वैल्यूज़ को इंप्लीमेंट करते जाओगे तो आपको वो चीज़ें एकदम बाय हार्ट हो जाएंगी, क्योंकि जब आप Numerical सॉल्व करते वक्त चीज़ों को अप्लाई करते हो तो ज़्यादा जल्दी सीखते हो एज़ कंपेयर टू कि इन्हें हम बाय हार्ट करें, ठीक है। अब आपको करना क्या है कि आपको एक पेज लेना है और उस पेज में सारे कन्वर्जन लिख लेने हैं। और जब आप Numerical सॉल्व करते हो, देखो यही एक तरीका होता है कि आप पर, किसी भी पर्टिकुलर चैप्टर का जब आप Numerical सॉल्व करते हो तो उसके फॉर्मूले की शीट आपके सामने होनी चाहिए और उसके कन्वर्जन की शीट आपके सामने होनी चाहिए। तो जब आप क्वेश्चन पढ़ते हो तो बहुत जल्दी आइडेंटिफाई कर पाओगे कि मुझे कौन सी वैल्यू को किस में कन्वर्ट करना है और कौन सा फॉर्मूला लगाना है, ठीक है। तो ये तरीका आप अपनाओ तो Numerical आप आसानी से सॉल्व कर पाओगे।
अब इसके बाद हम नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ बढ़ते हैं और ये पर्टिकुलर कन्वर्जन हमारा है रिलेटेड टू मास। तो देखो, हो सकता है कि हमारी जो गिवन वैल्यू है वो इन टर्म्स ऑफ हमें ग्राम में गिवन हो, तो ग्राम से हमें किस में कन्वर्ट करना है, ग्राम से हमें केजी में कन्वर्ट करना है। तो in order to convert gram into KG, याद रखना है कि हमें वैल्यू को ten raise to minus three से मल्टीप्लाई करना है। क्यों ऐसा कर रहे हैं हम, ध्यान से सुनो। हम जानते हैं कि एक किलो में कितने ग्राम होते हैं, थाउजेंड ग्राम होते हैं, और थाउजेंड का मतलब क्या होता है, टेन रेज टू थ्री। तो जब आप केजी से ग्राम में कन्वर्जन करते हो तो आप क्या यूज़ करते हो, ten raise to plus three. तो वहीं जब आप ग्राम से केजी में कन्वर्जन करोगे तो क्या यूज़ करोगे, ten raise to minus three. क्योंकि अभी अभी मैंने आपको बताया था जब बड़े से छोटा वैल्यू का कन्वर्जन करोगे तो पावर पॉजिटिव और छोटे से बड़े वैल्यू का कन्वर्जन करोगे तो पावर नेगेटिव। तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम यहाँ पर। मान लो मेरे पास गिवन वैल्यू है, that is कि वहाँ पर दिया है कि जो मास है वो बेसिकली 15 ग्राम है और इसे हमें कन्वर्ट करना है इन टर्म्स ऑफ केजी। तो आप क्या करोगे, 15 into ten raise to minus three लिख लोगे और ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, इन टर्म्स ऑफ केजी। ठीक है, इसके बाद इसी में एक और कन्वर्जन बनता है अपना, that is how to convert milligram into KG. तो देखो मिलीग्राम से ग्राम में कन्वर्ट करने के लिए भी वही करना है, ten raise to minus three से अप्लाई करना है। लेकिन अगर मिलीग्राम से केजी में कन्वर्ट करना पड़ जाए, जबकि बहुत रेयर चांस होता है कि आपको मिलीग्राम से केजी में कन्वर्जन के लिए कोई गिवन वैल्यू हो, लेकिन फिर भी याद रखो कि इसे हम ten raise to minus six से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, तो क्योंकि मिली आप जानते हो, मिली का मतलब यहाँ पर क्या होता है, ten raise to minus three होता है। ठीक है, और ग्राम से केजी में ten raise to minus three, तो ten raise to minus three और माइनस थ्री क्या हो जाता है, ten raise to minus six हो जाता है। ठीक है, तो एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर मैं लिखता हूँ फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ पर मेरी जो गिवन वैल्यू है वो है ट्वेंटी मिलीग्राम। ठीक है, और मुझे इसे केजी में कन्वर्ट करना है, तो मैं लिखूंगा twenty into ten raise to minus six K G. ठीक है, ओके। तो मास से रिलेटेड कन्वर्जन आपको ये वाला याद रखना है, how to convert gram to KG, और ये बेसिकली क्या है, ten raise to minus three. ये वाला जो मिलीग्राम टू केजी है ये बेसिकली एक एक्सेप्शनल केस है, बहुत रेयर चांसेस है, अगर याद रख सकते हो तो याद रखना, अदरवाइज नहीं भी याद रखोगे तो इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट कन्वर्जन अब हम बात करेंगे रिलेटेड टू टाइम। देखो टाइम हमारा आवर्स में भी हो सकता है, टाइम हमारा मिनट्स में भी हो सकता है और टाइम हमारा सेकंड्स में भी हो सकता है। बट हमने देखा according to SI unit time किस में होना चाहिए, सेकंड में होना चाहिए। तो मान लो अगर मुझे टाइम आवर्स के फॉर्म में गिवन है और मुझे इसे कन्वर्ट करना है सेकंड के फॉर्म में, तो आवर्स से सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या करना होगा कि वैल्यू को थ्री सिक्स डबल ज़ीरो से मल्टीप्लाई करना होगा। What is three six double zero? आप जानते हो कि वन आवर्स में कितने सेकंड्स होते हैं, वन आवर्स में सिक्सटी मिनट होते हैं और सिक्सटी मिनट में यानी एक मिनट में सिक्सटी सेकंड्स होते हैं। तो देयरफॉर टोटल वन आवर्स के अंदर आपके हो जाते हैं थ्री सिक्स डबल जीरो सेकेंड। तो याद रखना है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने कोई वैसी वैल्यू ले ली जहाँ पर मुझे गिवन है टू आवर्स और इस टू आवर्स को मुझे सेकेंड में कन्वर्ट करना है, तो मैं क्या करूँगा, लिखूंगा two into sixty into sixty second लिख लूँगा और इसे मैं दूसरा तरीका ऐसा भी लिख सकता हूँ टू इंटू, जैसे कि मुझे पता है सिक्सटी इंटू सिक्सटी क्या होगा, three six double zero second भी लिख सकता हूँ, ठीक है। तो ये बेसिक कन्वर्जन हो गया रिलेटेड टू आवर से सेकेंड में कैसे कन्वर्ट करें। एक कन्वर्जन आपको इसी से रिलेटेड आ सकता है, दैट इज आपको याद रखना है कि how to convert minutes into second. तो मिनट से सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना है, तो जो भी गिवन वैल्यू उसको सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना है, बिकॉज एक मिनट में सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं। तो एग्जाम्पल मान लो, मान लो कि कोई हमारे पास एक एग्जाम्पल है जहाँ पर हमारी गिवन वैल्यू है that is equal to ten minutes, और इन टेन मिनट्स को मुझे कन्वर्ट करना है सेकेंड्स में। तो मैं क्या करूँगा, लिखूंगा टेन इंटू सिक्सटी, तो ये आंसर हमारा आ जाएगा सिक्स हंड्रेड सेकेंड, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर टाइम से रिलेटेड दो कन्वर्जन देख लिए, बस यही कन्वर्जन आपको यहाँ पर याद रखना है। तो देखो याद क्या रखोगे, आवर से सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए you have to multiply the given value with three six double zero second और सिक्सटी इंटू सिक्सटी भी लिख सकते हो। And in order to convert minute से second you have to multiply the given value with sixty, right. तो ये हमारा क्या हो जाएगा, conversion in terms of second हो जाएगा। इसके बाद कुछ और बेसिक कन्वर्जन की हम बात करेंगे, that is related to density. Density से रिलेटेड भी कई सारे कन्वर्जन हमें करने पड़ते हैं। So in order to convert density, देखो डेंसिटी का जनरल फॉर्मूला हम जानते हैं। डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम। तो जो डेंसिटी होती है उसका जो एसआई यूनिट होता है वो बेसिकली होता है केजी पर मीटर क्यूब। क्या होता है, केजी पर मीटर क्यूब। लेकिन कई बार होता है कि हमें इसकी value in terms of gram per centimetre cube given होती है। तो how to convert KG per metre cube into gram per centimetre cube. देखो ये बेसिकली कन्वर्जन है जो आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड में सीखते हो, right, first chapter of units and measurement में। बट अगर आपको यहाँ पे नहीं आता है तो मैं एक कन्वर्जन जो बता रहा हूँ ये आप याद रखो, और सारे कन्वर्जन इसी तरीके से किए जाते हैं। जैसे मान लो मुझे कन्वर्जन करना है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से, मुझे इसका कन्वर्जन करना है केजी पर मीटर क्यूब में, ठीक है। हम जानते हैं कि डेंसिटी का एसआई यूनिट क्या है, केजी पर मीटर क्यूब, और सीजीएस यूनिट क्या होता है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। लेकिन मुझे ये नहीं पता है कि कितने gram per centimetre cube will be equal to कितने केजी पर मीटर क्यूब। तो सबसे पहले जब आप इस पैटर्न पे इसे देखोगे तो आपको पहले तो इसे इस तरीके से लिख लेना है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। इसे आप पहले लिखोगे ग्राम अपॉन सेंटीमीटर क्यूब और यहाँ पर आप लिखोगे केजी पर मीटर क्यूब। याद रहे कि जितने भी कन्वर्जन है उनको इसी तरीके से आपको कन्वर्ट करना है। अब आप ये जानते हो कि ग्राम से देखो किस में कन्वर्जन करना पड़ रहा है, केजी में। तो ग्राम से केजी में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करते हो कि टेन रेज टू क्या करते हो, ten raise to minus three से मल्टीप्लाई करते हो, ठीक है। उसके बाद नीचे यहाँ पर देखो किसका कन्वर्जन करना पड़ रहा है, सेंटीमीटर क्यूब से मीटर क्यूब। तो सेंटीमीटर क्यूब से मीटर क्यूब में कन्वर्जन करने के लिए आप ten raise to minus six से मल्टीप्लाई करते हो।
तो फाइनली ये जो ten raise to minus six है कहाँ आएगा, ऊपर आएगा, तो क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स। तो ten raise to minus three और प्लस सिक्स यानी कि बचेगा क्या, टेन रेस टू थ्री बचेगा। तो इससे आपको क्या समझ में आया, इससे ये समझ में आया कि ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से अगर मुझे वैल्यू को केजी पर मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना हो तो मैं डायरेक्टली क्या करूँगा, टेन रेस टू थ्री से उसे मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो अब एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर हम समझ लेते हैं कि मान लो मेरे पास गिवन डेंसिटी है that is equal to twelve gram per centimetre cube and I have to convert into KG per metre cube. तो मैं क्या करूँगा, twelve into ten raise to three और यूनिट हो जाएगा केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है। लेकिन वहीं अगर मुझे कन्वर्जन कुछ इस तरीके से करना हो और अगर मुझे कन्वर्जन केजी पर मीटर क्यूब से केजी पर मीटर क्यूब से किस में कन्वर्ट करना पड़े, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, तो आप, आप क्या करोगे, देखो केजी से पहले तो आप ग्राम में कन्वर्जन करोगे, तो केजी से जब हम ग्राम में कन्वर्जन करेंगे तो क्या यूज़ करेंगे, टेन रेस टू थ्री, क्योंकि मैंने आपको बताया था बड़े से छोटे में पावर क्या लेना है, पॉजिटिव। और जब आप मीटर क्यूब से किस में कन्वर्जन करोगे, सेंटीमीटर क्यूब में, राइट, मीटर क्यूब से सेंटीमीटर क्यूब, तो आप पावर क्या यूज़ करोगे, ten raise to plus six. तो जब ये ten raise to plus six ऊपर जाएगा ना तो क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स। तो टेन रेस टू थ्री और माइनस सिक्स आंसर क्या आ जाएगा, ten raise to minus three. यही तो मैंने आपको सिखाया था, ठीक है। तो ओवरऑल देखो, अगर आपको मेथड आता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपको मेथड याद नहीं है तो फिर आपको एक सिंपल तरीका याद रखना है कि in order to convert gram per centimetre cube to KG per metre cube you have to multiply the given value with ten raise to plus three, and in order to convert and in order to convert KG per metre cube to gram per centimetre cube you have to multiply the value with ten raise to minus three, ठीक है। ये डेंसिटी से रिलेटेड कन्वर्जन है जो हम यहाँ पर देख रहे थे। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट कन्वर्जन है that is related to frequency. देखो फ्रीक्वेंसी में आपने देखा होगा कई बार जो हमारी गिवन फ्रीक्वेंसी है वो इन टर्म्स ऑफ आरपीएम या आरपीएस गिवन होती है, यानी वहाँ पर लिखा होता है the fan is rotating with a speed of 90 RPM और the wheel of the car is rotating with a speed of 120 RPM। तो यहाँ पर आरपीएम का मतलब क्या है, यानी यहाँ पर आपको कन्वर्जन करना होता है आरपीएम से आरपीएम से आरपीएस के फॉर्म में आपको कन्वर्ट करना पड़ता है। नाउ आरपीएम का मतलब क्या है, आरपीएम का मतलब होता है रेवोल्यूशन पर मिनट, या आप उसे रोटेशन पर मिनट से रोटेशन पर सेकंड कह सकते हो। तो अब याद रखना है कि अगर कभी भी आपको रोटेशन पर मिनट से रोटेशन पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़े तो इसका बहुत सिंपल और आसान सा तरीका है। देखो हमें क्या करना है, रोटेशन पर मिनट से रोटेशन पर सेकंड में कन्वर्ट करना है।
तो जो भी गिवन वैल्यू होगी उसको हमें क्या करना है, 60 से डिवाइड कर देना है। क्या करना है, 60 से डिवाइड। फॉर एग्जाम्पल मैं बोलता हूँ कि the speed of the fan is 120 RPM। कितनी है, 120 आरपीएम। तो एक मिनट में 120 बार वो फैन घूमता है। तो अगर इसी को मुझे आरपीएस में कन्वर्ट करना होगा तो मैं क्या लिखूंगा, 120 डिवाइडेड बाई 60, और ये आंसर क्या आ जाएगा, आरपीएस में आ जाएगा। किसमें, आरपीएस। तो कट करेंगे तो देखो फाइनल आंसर मुझे क्या मिला, 2 आरपीएस। यानी ये पता चला कि अगर फैन एक मिनट में 120 आरपीएम यानी कि एक मिनट में 120 बार रोटेट करता है तो एक सेकंड में कितनी बार रोटेट करेगा, दो बार रोटेट करेगा। ठीक है, तो इस तरीके से ये कन्वर्जन आपको याद रखना है। और अगर इसी का उल्टा अगर हमें करना पड़ जाए, यानी अगर हमें आरपीएस से आरपीएम में कन्वर्ट करना पड़ जाए, that is revolution per second से रेवोल्यूशन पर मिनट, तो हम क्या करेंगे, उसी को 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये दोनों कन्वर्जन आपको याद रखना है। ठीक है, तो वापस से समझ लो, आरपीएम से आरपीएस में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना है, जो भी हमारी गिवन वैल्यू है उसको 60 से डिवाइड करना है। और in order to convert RPS into RPM, जो भी हमारी गिवन वैल्यू है उसे 60 से मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारे एक इंपॉर्टेंट कन्वर्जन आ जाता है, that is how to convert kilometre per hour to metre per second या metre per second to kilometre per hour. तो देखो, जब भी आपको किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में कन्वर्जन करना पड़े, क्योंकि काफ़ी कॉमन कन्वर्जन है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो भी आपकी गिवन वैल्यू है उसे फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करके सॉल्व कर लेना है। जैसे कि एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, मान लो कि मैंने बोला the speed of the car is 54 kilometre per hour. कितना दिया है, 54 किलोमीटर पर आवर, ये स्पीड गिवन है। और मैं चाहता हूँ कि इसे कन्वर्ट करूँ in terms of metre per second, तो मैं लिखूंगा 54 इंटू क्या करूँगा, फाइव बाई एटीन कर लूँगा। क्या करूँगा, 54 इंटू फाइव बाई एटीन। तो अब जब मैं 54 इंटू फाइव बाई एटीन करूँगा तो ये आंसर मुझे किसमें मिलेगा, मीटर पर सेकेंड में। आगे जैसे अगर हम इसे सॉल्व करें तो एटीन थ्री ज़ा होता है ये, तो आंसर यहाँ पर क्या आ जाएगा, 15 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो इस तरीके से हमने किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर दिया। अब अगर आप चाहते हो कि ये कैसे मिली अपने को फाइव बाई एटीन वैल्यू, तो इसका बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन है। जैसे मैंने आपको डेंसिटी के फॉर्म में बताया था कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक उसी तरीके से यहाँ पर भी सीखना है। लाइक किलोमीटर, सबसे पहले आप क्या लिखोगे, किलोमीटर पर आवर ऐसा नीचे लिखो। ठीक है, हमें किस में कन्वर्ट करना है, मीटर पर सेकेंड में। तो आप जानते हो कि किलोमीटर से मीटर में जब हम कन्वर्ट करेंगे तो पावर क्या यूज़ करेंगे, ten raise to three, because एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, टेन रेज टू थ्री। और आवर से जब हम सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो एक घंटे में कितने सेकंड होते हैं, थ्री सिक्स डबल जीरो। तो टेन रेज टू थ्री का मतलब क्या हो गया, थाउजेंड मीटर अपॉन ये क्या हो गया, थ्री सिक्स डबल जीरो, एक जीरो एक जीरो एक जीरो कैंसिल, तो बचा क्या यहाँ पर टेन बाई थर्टी सिक्स। तो अगर मैं टू से कट करूँगा तो क्या आ जाएगा, फाइव बाई एटीन आ जाएगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि जब भी आप किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करोगे तो जो भी हमारी गिवन वैल्यू है उसे हमें क्या करना होगा, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करना होगा। लेकिन अगर मान लो, लेकिन अगर मान लो कि अगर हमें और किसमें कन्वर्जन करना हो, मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना पड़े, तब क्या करेंगे? तब बस आपको जस्ट इसका उल्टा कर देना है, एटीन बाई फाइव से उस वैल्यू को मल्टीप्लाई कर लेना है, ठीक है। सो ये बात हो गई related to how to convert kilometre per hour to metre per second. याद क्या रखना है, वैल्यू को हमें फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करना है and in order to convert metre per second to kilometre per hour, जो भी हमारी गिवन वैल्यू उसे हमें एटीन बाई फाइव से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करना है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर कन्वर्जन कर सकते हैं। तो देखो अभी तक जो भी हमने यहाँ पर सीखा है ये सारे के सारे बेसिक कन्वर्जन थे जो ऑलमोस्ट किसी भी चैप्टर के Numerical को सॉल्व करते वक्त अप्लाई हो जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम कुछ स्मॉल वैल्यूज़ को और कुछ हायर वैल्यूज़ के बारे में स्टडी करने वाले हैं। स्मॉल वैल्यूज़ का मतलब जैसे आपने सुना है in terms of millimetre, micrometre, nanometre, ये सब क्या है, राइट। तो नेक्स्ट हमारा कन्वर्जन है वो याद रखना है कि अगर कभी भी हमें मिलीमीटर यानी कि मिली का मतलब क्या होता है, ध्यान सुनो, मिली, मिली को हम स्मॉल एम से डिनोट करते हैं और मिली का मतलब होता है ten raise to minus three. क्या होता है मिली का मतलब? Ten raise to minus three. जैसे कि आपने देखा था मिलीमीटर, तो मिलीमीटर से मीटर में मैंने कन्वर्ट किया था तो क्या यूज़ किया था, टेन रेज टू माइनस थ्री। उसी तरीके से एक और कन्वर्जन आ जाता है that is related to micro. Micro, micro को हम म्यू से डिनोट करते हैं। तो जैसे कि अगर माइक्रो कहीं पर लिखा हुआ मिल जाए तो उस गिवन वैल्यू को ten raise to minus six से मल्टीप्लाई करना है। और एक वैल्यू होती है नैनो, नैनो को हम स्मॉल एन से डिनोट करते हैं। तो अगर किसी के साथ नैनो जुड़ा हो तो उसका सिंपल सा मतलब होता है ten raise to minus nine, ठीक है। वहीं पर अगर एमस्ट्रॉम हो, क्या हो, एमस्ट्रॉम, तो एमस्ट्रॉम के लिए क्या करना है, एमस्ट्रॉम के लिए बेसिकली ए नॉट से डिनोट किया जाता है और एमस्ट्रॉम का मतलब होता है ten raise to minus ten होता है, ठीक है। उसके बाद एक और जो वैल्यू है that is in terms of pico and femto. तो पीको का मतलब क्या होता है, पीको का मतलब होता है ten raise to minus twelve. तो अगर किसी वैल्यू के साथ पीको जुड़ा हो, ठीक है, तो पीको को एस पी से ही डिनोट करते हैं और ये हो जाएगा ten raise to minus twelve हो जाएगा। उसी तरीके से अगर किसी के साथ फेमटो हो तो फेमटो का मतलब होता है ten raise to minus fifteen. अब इसके एक एक एग्जाम्पल से हम समझते हैं, ठीक है। लाइक देखो जनरली मिलीमीटर ना मीटर के फॉर्म में ही जुड़ के आता है, तो आपको पता है कि मिलीमीटर से मीटर में अगर मुझे कन्वर्जन करना हो तो मैं ten raise to minus three का यूज़ करूँगा। और जो माइक्रो है ये किसी के साथ भी जुड़ के आ सकता है, माइक्रोमीटर हो सकता है, ठीक है, माइक्रो एम्पियर हो सकता है, जैसे आपने करंट देखा होगा। अच्छा, करंट को भी ऐसा लिखा जा सकता है ना, मिली एम्पियर होता है, तो आप क्या करते हो, उसे एम्पियर लिखते हो तो क्या यूज़ करते हो, ten raise to minus three use करते हो। यानी कहने का मतलब है कि किसी भी रियल यूनिट के साथ अगर मिली, माइक्रो, नैनो वगैरह जुड़े हैं तो हमें उनके पावर के फॉर्म में उसे कन्वर्ट करके लिखना है।
So in terms of milli ampere से एम्पियर में कन्वर्जन हो गया, मिलीमीटर से मीटर में कन्वर्जन हो गया। तो उसी तरीके से जैसे हमारा कोई करंट है, मान लो जो दिया है माइक्रो एम्पियर में, ठीक है, तो मुझे इसे किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, एम्पियर में। तो मैं क्या करूँगा, वो वैल्यू को ten raise to minus six से मल्टीप्लाई कर दूंगा। ठीक इसी तरीके से आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ा होगा, मान लो माइक्रो फैराड में कैपेसिटर की वैल्यू दिया है, तो आप उसे क्या यूज़ करते हो, आप यूज़ करते हो फैराड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे, ten raise to minus six से मल्टीप्लाई कर दोगे। यानी जो मिली, माइक्रो, नैनो ये सब वैल्यूज़ हैं, ये एक आइडेंटिफिकेशन है कि अगर मिली लगा है तो उसको ten raise to minus three power लिखना है, या अगर कहीं पर आपको ten raise to minus three power दिख गया तो आप उसको मिली में लिख सकते हो, ठीक है। उसी तरीके से जैसे नैनो है, तो अब नैनो में हो सकता है कि नैनो हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी दिया हो। अब नैनो हर्ट्ज का मतलब क्या होता है कि फ्रीक्वेंसी किस में आ जाएगी, हर्ट्ज में आती है ना फ्रीक्वेंसी, तो आप क्या लिखोगे, ten raise to minus nine लिख दोगे। यानी नैनो हर्ट्ज से हर्ट्ज में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या यूज़ करोगे, ten raise to minus nine. उसी तरीके से ये नैनोमीटर भी हो सकता है, तो नैनोमीटर से मीटर में कन्वर्जन करने के लिए आप क्या यूज़ करोगे, तो नैनोमीटर से मीटर में कन्वर्जन करने के लिए आप ten raise to minus nine use करोगे, ठीक है। तो ठीक उसी तरीके से जो एमस्ट्रॉम है, एमस्ट्रॉम बेसिकली हम इन टर्म्स ऑफ मीटर के लिए ही ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो जैसे अगर आपको कोई value in terms of angstrom दिया है, ठीक है, तो एमस्ट्रॉम का मतलब ही होता है ten raise to minus ten metre. तो ये स्पेशल केस है, ठीक है। एमस्ट्रॉम का मतलब क्या होता है, ten raise to minus ten metre. तो one angstrom is equal to ten raise to minus ten metre. उसी तरीके से मान लो कि हमारी कोई गिवन वैल्यू है जो पीको के फॉर्म में दिया है, लाइक ज़्यादातर करके ये आप देखते हो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में कैपेसिटर के लिए हम यूज़ करते हैं, तो वहाँ पर गिवन होता है पीको फराड। अब पीको फराड से आपको फराड में कन्वर्ट करना है, तो आप क्या करोगे, ten raise to minus twelve से इसे मल्टीप्लाई कर लोगे। ठीक उसी तरीके से फेमटो में भी होता है, तो मान लो वहाँ पर दिया है फेमटो फराड, ठीक है, तो यहाँ पर अगर फेमटो फराड में या फेमटो में कोई वैल्यू गिवन है तो उसे भी हम वहाँ पर कन्वर्जन कर लेंगे by multiplying ten raise to minus fifteen. But femto तक बात आती नहीं है, मैक्सिमम मेजर केसेस में मिली, माइक्रो, नैनो यही ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि मिली का मतलब क्या होता है, ten raise to minus three होता है, ठीक है। वहीं पर अगर हम बात करें माइक्रो, तो माइक्रो का मतलब ten raise to minus six होता है, ओके। देन नैनो का मतलब क्या होता है, ten raise to minus nine होता है। और उसके बाद अगर हम एमस्ट्रॉम की बात करें तो एक स्पेशल केस है। देन पीको का मतलब क्या होता है, ten raise to minus twelve होता है, ओके। फेमटो का मतलब यहाँ पर क्या है, ten raise to minus fifteen, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारी कुछ स्मॉल वैल्यूज़ थी। अब हम फाइनली देख लेते हैं कुछ large values like kilo, mega, giga, ठीक है। तो अब देखो हम यहाँ पर कुछ मैक्रो वैल्यूज़ की बात कर रहे हैं। मैक्रो वैल्यूज़ में क्या आ जाता है, आपका किलो आ जाता है। तो किलो का सिंपल सा मतलब क्या होता है, ten raise to plus three. क्या होता है, ten raise to plus three. Kilo को हम जनरली किससे डिनोट करते हैं, के से डिनोट करते हैं, राइट, तो के फॉर किलो। वहीं पर दूसरा आ जाता है मेगा, जिसे हम कैपिटल एम से डिनोट करते हैं। तो मेगा को बेसिकली हम क्या लिखते हैं, ten raise to plus six लिखते हैं, ठीक है। और एक और टर्म आता है जिसे हम कहते हैं गीगा, ठीक है। गीगा को हम यहाँ पर टेन रेज टू क्या लिखते हैं, नाइन लिखते हैं, ठीक है। तो मैक्रो वैल्यूज़ में यही बेसिक वैल्यूज़ है जो आपको यूज़ होती हैं। अब जैसे यहाँ पर किलो दिया है तो आप लिखते हो ना किलोमीटर, किलोग्राम, तो किलोमीटर किलोग्राम का यहाँ पर क्या मतलब हो गया, जैसे आपने बोला कि वन किलोग्राम, तो वन किलोग्राम मतलब क्या होता है, ten raise to three gram. One kilometre तो इसका मतलब क्या होता है, ten raise to three metre. उसी तरीके से मेगा, मेगा मतलब क्या कि अगर मान लो कोई फ्रीक्वेंसी दिया है, लाइक फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आपको गिवन है सिक्स मेगा हर्ट्ज, तो आपको पता है कि इसको किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, हर्ट्ज में। तो मेगा हर्ट्ज से हर्ट्ज में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करते हो कि यहाँ पर लिखते हो six into ten raise to six hertz, यानी कि जो भी आपकी गिवन वैल्यू है उसे टेन रेज टू सिक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। उसी तरीके से जैसे यहाँ पर है गीगा, तो गीगा मोस्टली ये मेगा और गीगा हम फ्रीक्वेंसी के टर्म्स के लिए यूज़ करते हैं। तो मान लो हमारे पास कोई गिवन वैल्यू that is fifteen giga hertz, तो अगर फिफ्टीन गीगा हर्ट्ज दिया है तो मुझे उसे हर्ट्ज में कन्वर्ट करना है, तो मैं लिखूंगा fifteen into ten raise to nine hertz, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर कुछ हमने मैक्रो वैल्यूज़ का कन्वर्जन देख लिया, that is kilo, mega and giga. तो याद रखना है कि किलो का मतलब यहाँ पर क्या है, किलो मतलब टेन रेज टू थ्री होता है, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें मेगा, तो मेगा मतलब यहाँ पर क्या है, टेन रेज टू सिक्स होता है, डन। और उसके बाद अगर हम बात करें गीगा, तो गीगा मतलब क्या होता है, टेन रेज टू नाइन। तो ये अगर बेसिक कन्वर्जन आपको आते हैं ना, तो आप बड़े आसानी से न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करते वक्त समझ पाओगे कि किस तरीके से कन्वर्जन करना होता है। एट लास्ट अब मैं आपको बताता हूँ शिफ्टिंग ऑफ डिजिट के बारे में। बहुत सिंपल, ज़्यादा टाइम हम यूज़ नहीं करेंगे, दो चार स्टेप में हम इसे सीख लेंगे किस तरह से कन्वर्जन किया जाता है। तो अब हम नेक्स्ट बात करने वाले हैं related to shifting of digit की, किस तरीके से हम डिजिट को शिफ्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब हम Numerical को सॉल्व करते हैं और अपने कैलकुलेशन को आसान बनाने के लिए। इसमें मैं आपको दो तरीके बताने वाला हूँ, ध्यान से सुनो। मान लो मेरे पास कोई गिवन वैल्यू है that is zero point zero zero five है, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फाइव लिख के भी वैल्यू रख के आगे कैलकुलेशन कर सकता हूँ, लेकिन इससे ज़्यादा सिंपल क्या है कि अगर मैं इसे इस तरीके से लिख दूँ five into ten raise to minus three, तो ये नंबर मेरे लिए ज़्यादा आसान हो जाएगा जब मैं आगे कैलकुलेशन करूँगा। तो मैंने बेसिकली यहाँ पर क्या किया, देखो वन टू थ्री, तीन डिजिट को मैं पॉइंट से आगे लेके गया, तो मैंने पावर क्या यूज़ किया, ten raise to minus three. मैं एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, फिर आपको एक आइडिया भी बताता हूँ। अब मान लो मेरे पास कोई गिवन वैल्यू है that is fifteen thousand, ये दिया है, तो मैं जब कैलकुलेशन करूंगा तो पूरा फिफ्टीन थाउजेंड लिखने से अच्छा मैं इसे लिखता हूँ fifteen into ten raise to plus three. तो मैंने क्या किया, पॉइंट के उधर तीन डिजिट को भेज दिया, तो पावर क्या आ गया, प्लस थ्री। अब कन्फ्यूज़न मेनली कहाँ पर होता है स्टूडेंट्स को कि कब हमें पावर को नेगेटिव लेना है और कब हमें पावर को पॉजिटिव लेना है। तो याद एकदम सिंपल सा तरीका ये रखना है कि जब भी आप छोटे वैल्यू से बड़ा वैल्यू बनाओगे, पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि पावर लगेगा कितना, ये कैसे समझना है।
तो देखो आप जितने भी डिजिट शिफ्ट करोगे, चाहे लेफ्ट हैंड साइड की तरफ चाहे राइट हैंड साइड की तरफ, पहले उतना पावर लगा दो, ठीक है। जैसे इस केस में हमने क्या देखा, हमने टोटल तीन डिजिट शिफ्ट किया, तो पहले मैं power ten raise to three लगा दूंगा। फिर मुझे ये देखना है कि पावर प्लस थ्री लेना है कि माइनस थ्री लेना है। तो अब आपको ये देखना है कि मैंने वैल्यू को छोटे से बड़ा किया है या बड़े से छोटा किया है। लाइक zero point zero zero five था और मैंने इसे फाइव कर दिया, तो क्या किया मैंने, छोटे से बड़ा किया, तो पावर क्या यूज़ करना है, माइनस, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये क्या था, फिफ्टीन थाउजेंड था, तो आपको ये क्लियरली समझ में आ रहा है कि यहाँ पर मैंने फिफ्टीन लिखा, तो मैंने तीन डिजिट को शिफ्ट किया, तो आप पावर क्या यूज़ कर लोगे, टेन रेज टू थ्री। लेकिन अब बात वापस से आती है कि पावर को पॉजिटिव लेना है कि पावर को नेगेटिव लेना है। तो आपको देखना है कि मैंने देखो बड़े से छोटा वैल्यू किया, फिफ्टीन थाउजेंड को फिफ्टीन बनाया, तो पावर को क्या लेना है, पॉजिटिव, तो पॉजिटिव थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें ज़रा भी कंफ्यूज नहीं होना है। सबसे पहले आप क्या करोगे, जितने भी डिजिट शिफ्ट करोगे उतने पावर लगा दोगे। अगर वैल्यू में छोटे से बड़ा कन्वर्जन है तो पावर माइनस लगा दोगे, और अगर बड़े से छोटा है तो पावर प्लस लगा दोगे, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। मान लो मेरे पास गिवन वैल्यू है one point zero five zero six, ये मेरे पास वैल्यू गिवन है, इंटू टेन रेज टू मान लो माइनस थ्री है, ठीक है। ये पहले से मेरे पास गिवन वैल्यू है। अब मुझे इसे कन्वर्ट करना है, तो मैं ऐसा अगर इसे लिखना चाहता हूँ one zero five point zero six लिखना चाहता हूँ मान लो, तो आपको समझ में आ रहा है कि मैंने कितने डिजिट शिफ्ट किया है। मैंने यहाँ पर दो डिजिट शिफ्ट किया है, तो सबसे पहले मैं पावर यूज़ कर लूँगा टेन रेज टू टू। फिर आप देखो मैंने छोटे से बड़ा किया है क्या, यस, because, because one point zero five था और मैंने इसे वन हंड्रेड फाइव कर दिया, तो छोटे से बड़ा किया तो पावर क्या आ जाएगा, माइनस। और पहले से पा-, पावर कितना था, माइनस थ्री था, पहले से पावर कितना था, माइनस थ्री। तो अब आप इसे लिख लोगे one zero five point zero six into ten raise to minus five, because minus two और माइनस थ्री क्या होता है, माइनस फाइव, ठीक है। इसके बाद कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखो मान लो मेरे पास कोई गिवन वैल्यू है that is nine six double zero, ठीक है, into ten raise to minus five है, ठीक है। अब मैं इसे क्या लिख रहा हूँ, ध्यान सुनो, मुझे इसे लिखना है नाइन्टी सिक्स। तो सबसे पहले मैं क्या करूँ रहा हूँ, नाइन सिक्स डबल जीरो से नाइन्टी सिक्स लिख रहा हूँ, तो कितने डिजिट मैंने शिफ्ट किया, दो, तो पावर क्या लगा देंगे, टू। फिर आपको देखना है कि आपने बड़े से छोटा वैल्यू किया है कि छोटे से बड़ा, तो आपको दिख रहा है मैंने बड़े से छोटा किया तो पावर पॉजिटिव आ जाएगा, और ऑलरेडी यहाँ पर पावर कितना था, माइनस फाइव। तो अब आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा ninety six into ten raise to minus three, क्योंकि टू और माइनस फाइव क्या हो जाता है, ten raise to minus three. तो इस तरीके से हमें यहाँ पर कन्वर्जन करना है, ठीक है। देखो फाइनली आपको एक ही बात यहाँ पर याद रखना है, वो ये है कि आप जितनी डिजिट को शिफ्ट करते हो पहले उतना पावर लगा दो, फिर देखो अगर आपने छोटे से बड़ा शिफ्टिंग किया है तो पावर माइनस यूज़ करो, और बड़े से छोटा बनाया है तो पावर पॉजिटिव यूज़ करो। बस इतना सही है, क्योंकि एग्जाम्पल करने को तो हम बहुत सारे एग्जाम्पल कर सकते हैं।
वैसे मैंने जो भी exercise, solve example, P Y Qs या जो भी न्यूमेरिकल्स कराए हैं, वहाँ पर अगर कहीं भी कन्वर्जन या डिजिट शिफ्टिंग की ज़रूरत पड़ती है तो मैं बताते रहता हूँ, क्योंकि ये जो कन्वर्जन है, जो शिफ्टिंग ऑफ डिजिट है, ये तब ज़्यादा अच्छे से हमें समझ में आता है या तब ज़्यादा हमारे दिमाग में बैठता है जब हम इससे रिलेटेड Numerical सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें Numerical को करते करते सीखने की होती हैं। तो बेटर है कि जो जो मैंने कन्वर्जन आपको बताए हैं, इतने सारे कन्वर्जन ये हैं, इन्हें आप डायरेक्ट ना याद करते हुए एक पेजेस में आप पहले इन्हें लिख लो, और जब भी आप Numerical सॉल्व करते हो तो Numerical सॉल्व करते वक्त इन कन्वर्जन का यूज़ करो और देखो, क्योंकि जब हम ऐसी कोई सिचुएशन में होते हैं तो चीज़ें हमें जल्दी बाय हार्ट हो जाती हैं एज़ कंपेयर टू कि मैं अलग से इन्हें पेपर शीट में लेकर रट्टा मारते बैठूं। ठीक है, क्योंकि कुछ चीज़ें सीखने के लिए हमें उसको इम्प्लीमेंट करना ज़रूरी होता है, और जैसे जैसे हम इम्प्लीमेंट करते जाते हैं वैसे वैसे धीरे धीरे हम सब सीखते जाते हैं और वो चीज़ आपको जल्दी भूलती भी नहीं है। तो ये जितने भी कन्वर्जन मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं, ये सारे बेसिक कन्वर्जन हैं जो किसी भी चैप्टर के किसी भी Numerical पर इंप्लीमेंट होते हैं। तो आप इन कन्वर्जन को अच्छे से नोट डाउन कर लो और उसके अकॉर्डिंग फिर आप अपने न्यूमेरिकल्स में से अप्लाई करो।